हेलो फ्रेंड्स, jyotsna kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं लेकर आई हूँ rooh afza lassi की रेसिपी। गर्मियों का मौसम है और इन दिनों lassi पीने का मन सभी का होता है और lassi भी कई काफ़ी सारी तरह की होती है। तो आज की मैं इस वीडियो में मैं बताऊंगी कि rooh afza lassi कैसे बनाते हैं, वो भी बिना किसी मिक्सर Grinder के। उम्मीद करूँगी वीडियो पसंद आएगा। Rooh afza lassi बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक बड़ी कटोरी दही लिया है और अगर नाप की बात करें तो मैंने यहाँ पे 200 ग्राम दही लिया है। दही चाहे खट्टा हो या फिर फ्रेश हो, कैसे भी चलेगा। अब इसके बाद मैंने यहाँ पे ये हैंड बीटर लिया है। नॉर्मली ये सभी घरों में मिल जाता है आसानी से। अगर ये भी ना हो तो आप इसकी बजाय जो रई आती है ना, जिसे हम दही फेंटते हैं, उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसे हमें लगातार 2 से 3 मिनट के लिए हमें चलाना है। दही के अंदर जितने भी छोटे छोटे से पार्टिकल्स होते हैं ना, जो वो सारे ख़त्म हो जाएंगे और इसको जब तक ये स्मूथ ना हो जाए हमें इसे लगातार ही चलाना है इसको। बस आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जो दही में छोटे छोटे दाने होते हैं ना, वो नहीं होने चाहिए। अच्छे से दही को हमें फेंटना है। दही को फेंट लेने के बाद आपको यहाँ पे 4 से 5 चम्मच चीनी डालनी है। अगर आपका दही खट्टा ज़्यादा है तो आप चीनी की मात्रा को बढ़ा भी सकते हैं, पर मेरा यहाँ पे दही फ्रेश था इसलिए मैंने यहाँ पे 4 चम्मच चीनी का इस्तेमाल किया है। मैंने यहाँ पे पिसी हुई चीनी का इस्तेमाल किया है क्योंकि पिसी हुई चीनी दही में बहुत जल्दी से मिक्स हो जाती है। अगर आपके पास पिसी हुई चीनी नहीं है तो कोई बात नहीं, आप जो नॉर्मल शुगर है ना उसको भी इसमें डाल सकते हैं, बस थोड़ा सा उसको मिक्स होने में टाइम ज़्यादा लगेगा। इसे लगातार हमें अच्छे से चलाना है ताकि दही और चीनी और अच्छे से मिक्स हो जाएंगे। तो मैंने इसे लगातार 1 मिनट के लिए चलाया था तो दही और चीनी अच्छे से मिक्स भी हो गया है। अब बारी आती है पानी की। तो मैंने यहाँ पे एक बड़ा गिलास पानी लिया है। अब कटोरी में भी थोड़ा सा यहाँ पे दही जमा हुआ था तो कटोरी में भी मैंने यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल दिया है और इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो चलिए कटोरी वाला जो पानी वो भी मैंने इसी के अंदर डाल दिया है। अब पानी को आपको धीरे-धीरे करके ही डालना है, इस बात का ध्यान रखना है। एक साथ सारा पानी नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और हैंड बीटर की हेल्प से हम इसे चलाएंगे। धीरे-धीरे करके पानी डालने का फ़ायदा यही होगा कि हमारी जो lassi है वो काफ़ी ज़्यादा झागदार बनेगी। तो थोड़ा-थोड़ा करके पानी हमें डालना है और फिर इसे मिक्स करना है। इसी प्रोसेस को आपको बार-बार रिपीट करते जाना है जब तक कि पानी ख़त्म ना हो जाए। तो चलिए ये देख आप देख सकते हैं कि lassi के अंदर झाग भी जनरेट हो रहे हैं। इससे lassi का टेस्ट और भी ज़्यादा टेस्ट अच्छा, बहुत ही ज़्यादा अच्छा आएगा। चलिए अब बारी आती है rooh afza की। तो उससे पहले हम देख लेते हैं इसकी कंसिस्टेंसी को। तो ये देखिए हमारी जो lassi की जो कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट है। अगर आपको लगे कि ज़्यादा गाढ़ी है तो पानी और डाल सकते हैं। तो अब इस स्टेज पे मैंने यहाँ पे 3 से 4 बड़े चम्मच डाला है rooh afza। और एक बात मैं आपसे और बोलना चाहती हूँ कि अगर आपको लग रहा है कि दही थोड़ा खट्टा है तो आप इसके अंदर rooh afza की क्वांटिटी को थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं, क्योंकि rooh afza जो है वो दही के जो खट्टेपन को थोड़ा सा कम कर देगा। तो ये पूरी तरह से आप पे डिपेंड है, पर मैंने यहाँ पे 4 बड़े चम्मच डाला है मैंने यहाँ rooh afza, तो मेरे अकॉर्डिंग तो ये पूरी तरह से परफेक्ट है। एक बार फिर से लेंगे हैंड बीटर और फिर से हम इसको अच्छे से चलाएंगे ताकि इसमें झाग जनरेट हो जाए और जो rooh afza भी है वो भी बल्कि बॉल के बॉटम में स्टिक नहीं होना चाहिए। चलिए हमारी lassi तो तैयार हो गई है, पर थोड़ा सा lassi ठंडी भी होनी चाहिए। तो मैंने इसमें डाले हैं काफ़ी सारे आइस के आइस क्यूब्स। तो आप अपने अकॉर्डिंग जितना भी ठंडा लेना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग अपने आइस क्यूब डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे 7 से 8 आइस क्यूब डाली है, जो कि इनफ है मेरे अकॉर्डिंग, क्योंकि दही भी मेरा काफ़ी ठंडा ही था। तो चलिए हमारी ये rooh afza lassi बनके तैयार हो गई है। तो यहाँ पे ली है मैंने ग्लासेस। अब ग्लास में हम इसको सर्व कर लेते हैं।
तो जितनी क्वांटिटी में मैंने दही लिया है, उस क्वांटिटी में चार बड़े ग्लास rooh afza lassi आराम से बनकर तैयार हो जाएगी। और अगर आप थोड़ी सी गाढ़ी lassi पीना चाहते हैं तो आप पानी की क्वांटिटी को कम भी कर सकते हैं। तो ये देखिए कितनी आसानी से मैंने आपको ये rooh afza lassi बना के दिखाई है। और इसे बनाने के लिए किसी भी तरह की कोई भी मिक्सी की Grinder की ज़रूरत नहीं है। बस चुटकियों में आप इस rooh afza lassi को बना सकते हैं और सच में इसका टेस्ट भी बहुत ही ज़्यादा औसम है। अगर आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। jyotsna kitchen में आप सभी का स्वागत है। Thanks for watching.